कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शराब क्या है? शराब कई सारे पदार्थों का मिश्रण है, जिसमें जल, सुगंधित एस्टर, alcohol शामिल है। शराब का मुख्य अवयव alcohol है। किसी भी शराब में एथिल alcohol 8 प्रतिशत से 42 प्रतिशत की एक बड़ी मात्रा मिलती है। शुद्ध रूप में शराब alcohol को ही कहेंगे, जिसका पूर्ण रासायनिक नाम एथिल alcohol है। शराब पीने से नशा कैसे होता है? जैसे ही हम शराब का सेवन करते हैं, सबसे पहले ये हमारे पेट में जाती है, जहां पर इसमें से 10 परसेंट सोख ली जाती है। लीवर केवल 15 मिलीलीटर एच alcohol को ही ऊर्जा में बदल सकता है। इसके बाद बची हुई शराब छोटी आंत में जाती है, जिसमें मौजूद खून की नली इसे सोख लेती है। एडीएच और एएलडीएस इसे एसिटल्डिहाइड और फिर एसिटिक एसिड यानी विनेगर के रूप में मेटालाइज करते हैं। इस प्रकार alcohol पूरे शरीर में फैल जाती है। जब यह दिमाग तक पहुंचती है तो इसका असर पूरे शरीर पर दिखाई देने लगता है। यह अपना सीधा असर जीएबीए और ग्लूटामेटर्जिक न्यूरॉन्स पर डालती है, जिनसे हम चलने फिरने बोलने पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। जीएबीए न्यूरॉन्स फ्रंटियर कोर्टेक्स यानी दिमाग के आगे के हिस्से को भी धीमा कर देता है, जिसे चीजों को अच्छे से प्रोसेस नहीं कर पाते हैं। ऐसी स्थिति में किसी इंसान को नशे में कहा जा सकता है। शराब पीने से अच्छा क्यों लगता है? शराब पीने से टेम्परेचर बढ़ने लगता है, खून का संचार तेजी से होने लगता है, जो एक नॉर्मल स्थिति नहीं है। दिमाग इसे खतरे के रूप में देखकर डोपामाइन रिलीज करता है, जो कि एक अच्छा महसूस कराने वाला हार्मोन है। ये 50 मिलीलीटर शराब के सेवन तक ही सीमित होती है। इसके बाद हाइपरवेंटिलेशन और हाइपरथर्मिया जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, जिसमें सांस लेने में दिक्कत और दिल की गति अनियंत्रित हो जाती है। कुछ लोगों को शराब की लत क्यों लग जाती है? हम इसे कुछ लोगों में R S G R S दो नामक जीन पाया जाता है। जिन लोगों में यह जीन पाया जाता है, वे शराब का आनंद ज्यादा अच्छे से ले पाते हैं। ये जीन वेंट्रल स्ट्रीम को एक्टिवेट करके डोपामाइन रिलीज करवाता है, जिससे खुशी का एहसास होता है, जिससे जैविक परिवर्तन होता है, जो लत के रूप में सामने आता है। जिन लोगों में ये जीन नहीं होता उनको लत लगने की संभावना कम होती है। शराब जानलेवा कैसे हो जाती है? ऐसी गड़बड़ इसके बनाने की प्रक्रिया से होती है। शराब बनाने के लिए स्टार्च वाली चीजों को ईस्ट मिलाकर फर्मेंटेशन किया जाता है। सामान्यतः इसमें फूल, गन्ने का जूस, गाजर का रस, शक्कर, गुड़, मकई, सड़े हुए अंगूर, आलू, खराब संतरे वगैरह इस्तेमाल होता है। इसे किण्वन प्रक्रिया द्वारा सड़ने के बाद स्टीम से एथिल alcohol तैयार कर लिया जाता है। कई बार फर्मेंटेशन के लिए इसमें यूरिया और ऑक्सीटोसिन मिला दिया जाता है तो यह एथिल alcohol की बजाय मेथिल alcohol बन जाता है। मेथिल alcohol ही वह कारक है जिसे शराब जहरीली हो जाती है। ये शरीर में जाकर फॉर्मिक एसिड नमक जहर बनाता है, जिससे हमारे अंग धीरे धीरे काम करना बंद कर देते हैं। कुछ मामलों में यह तेजी से घटित होता है और जल्दी मौत हो जाती है।
शराब के बारे में कुछ अन्य बातें। पके हुए फलों में भी alcohol की कुछ मात्रा मिलती है, इसलिए ये कहा जा सकता है कि यह हमारे क्रमिक विकास का हिस्सा रही है और इसलिए हम शराब के प्रति इतने लालची होते हैं। शराब खून में 10 से 12 घंटे तक, पेशाब में 3 से 5 दिन तक, बालों में 90 दिन तक रह सकती है। अगर प्रेग्नेंट औरत शराब का इस्तेमाल करती है तो पेट में पल रहे बच्चे तक शराब पहुंच सकती है। शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इसमें मौत होने तक का जोखिम है। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई तो इसी तरह की और वीडियो पाने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। धन्यवाद।